नमस्कार, मैं हूँ ज्योतिष कुमार। ये गणित है, नवी गणित है, देख लीजिए प्रश्नावली एक दशमलव तीन का पहला भाग, दूसरा भाग, तीसरा भाग देख लीजिएगा। ये जो है मैथमेटिक्स के प्ले लिस्ट में हमारे TIGGA चैनल में देख सकते हैं। गणित विषय का कई वीडियो बना है। ये कक्षा नौवीं का एक दशमलव तीन प्रश्नावली का है। दूसरा क्वेश्चन और तीसरा क्वेश्चन को हल करेंगे फटाफट में, देख लीजिए। आप जानते हैं कि एक बटे सात बराबर जीरो दशमलव one four two eight five seven है और इसमें बार है। वास्तव में लंबा भाग दिए बिना, बिना भाग किए क्या आप बता सकते हैं दो बटे सात, तीन बटे सात, चार बटे सात, पाँच बटे सात, छः बटे सात के दशमलव प्रसार क्या है? इसका जो है दशमलव में आंसर क्या है? तो कैसे, यदि प्रसार क्या है, यदि हाँ बता सकते हैं तो कैसे? संकेत एक बटे सात का मान ज्ञात करते समय शेष फलों का अध्ययन सावधानी से कीजिए। यहाँ पर एक बटे सात बराबर कितना दिया है? एक बटे सात बराबर जीरो दशमलव one four two eight five seven और इसमें बार है, इसका बार बार दोहराव होगा, इस सभी अंकों का पुनरावृत्ति इतना का होगा। गणित की भाषा में पुनरावृत्ति कहते हैं और साधारण भाषा में दोहराव, बार बार दोहराव इसका होगा। इसमें भाग एक, इसमें भाग देंगे तो एक बटे सात का भाग करेंगे, हल करेंगे तो। और दो बटे सात को कैसे आसानी से लंबा भाग किए बिना कैसे जान सकते हैं, तो इसको बहुत ही आसान है। देख लीजिए, क्या दो बटे सात और तीन बटे सात, यानी कि दो बटे सात बराबर कर दीजिए, एक बटे सात का जो आंसर है इसको दो से गुणा कर दीजिए, दो गुणा जीरो दशमलव one four two eight five seven तो बराबर होगा दो बटे सात बराबर, गुणा कर कर देख लीजिए, ये देखिए two eight five seven one four, ये जीरो दशमलव जीरो दशमलव two eight five seven one four, इसी का दोहराव होगा। यहाँ जीरो दशमलव है, इसका दोहराव होगा, गुणा करके देख लीजिए। और इसी तरह तीन बटे सात बराबर तीन गुणा कर दीजिए इसी को, जीरो दशमलव one four two eight five seven, इसका तीन बटे सात बराबर होता है। इसका गुणा करने पर आंसर है, देख लीजिए ये ज़ीरो दशमलव four two eight five seven one, इसी में बार है। इसको हम लोग गुणा करके देख लेते हैं। ज़ीरो दशमलव one four two eight five seven इसको, और इसको तीन से गुणा कर दीजिए। सात त्रिक इक्कीस का एक हासिल दो, पाँच तिया पंद्रह सोलह सत्रह, सत्रह का सात हासिल एक और आठ त्रिक चौबीस और एक पच्चीस का पाँच और दो पुनः हासिल, और तीन दूना छः सात आठ और तीन चौको बारह का दो हाथ माया एक, तीन एकम तीन और एक चार ए दशमलव तीन शून्यम शून्य। देख लीजिए बयालीस पचासी इकहत्तर, बयालीस पचासी इकहत्तर, ये इसी में बार है, इसका ही पुनरावृत्ति होगा। तीन बटे सात को भाग करेंगे तो अगला और एक देख लेते हैं, तीन बटे ए छः बटे सात बराबर six into zero point one four two eight five seven, चौदह अट्ठाईस संतावन। तो इसको गुणा करने पर छः बटे सात बराबर गुणा कर लीजिए इसको, जीरो दशमलव eight five seven one four two, इसी में बार लगेगा, इसी का पुनरावृत्ति बार बार होगा। गुणा कर लीजिएगा, कहीं पर मिस्टेक भी होता है। और अगला क्वेश्चन देख लीजिए, निम्नलिखित को P बटे Q के रूप में व्यक्त कीजिए, जहां P और Q पूर्णांक है तथा Q not equal to zero, Q बराबर जीरो नहीं है। और क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन तो लिखा नहीं है। पहला क्वेश्चन जीरो दशमलव छः, इसमें बार है, इसका हमें P बटे Q के रूप में लिखना है। दूसरा क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन है जीरो दशमलव फोर सेवन में बार, इसका हमें P बटे Q के रूप में हल करना है। तीसरा क्वेश्चन में बटे में लाना है जीरो दशमलव जीरो जीरो वन को भिन्न रूप में लाएंगे, P बटे Q के रूप में लाएंगे, इसमें बार है, ये तीनों में बार है। तो अब इसको देख लीजिए, हल करते हैं इसको, बहुत ही आसानी से हल करेंगे। यहाँ पर हल, हल लिख लीजिए, हल पहला का हल करेंगे, पहला को हल करेंगे, इसमें पुनरावृत्ति लिख लीजिए, पुनरावृत्ति पुनरावृत्ति बराबर आर मान लीजिए और आर बराबर एक है। इसको देख लीजिए, जितने में बार रहे वही आर का मान होगा। यहाँ पर आर बराबर एक, आर बराबर कितना है, एक है। और हम यहाँ पर हम ये नहीं जानते हैं कि जीरो दशमलव छः क्या है, अतः हम इसे x मान लेते हैं। x बराबर जीरो दशमलव छः ये होगा। X बराबर क्या, जीरो दशमलव छः। यही जो है हमें x का मान निकालना है। हम मान ली, माना x बराबर लिख लेते हैं, माना माना x बराबर जीरो दशमलव छः और छः का पुनरावृत्ति हो रहा है तो x बराबर होगा जीरो दशमलव सिक्स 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 सिक्स। इस तरह से पुनरावृत्ति तो हो रहा है, इसका बार बार दोहराव, बार बार दोहराव हो रहा है। तो अब हम जो भी x है इसमें दस घात r का गुणा करना है। इस x में दस घात r का, यानी कि दस का घात r से गुणा करना है, गुणा करना है जो भी x है। तो यहाँ पर हम टेन का घात r गुणा x, x है तो बराबर होगा, यहाँ देख लीजिए बराबर होगा ये दस, दस का घात r गुणा कर दीजिए तो x होगा। R का मान रख दीजिए, r का मान कितना है एक, x इतना होगा तो बराबर होगा ये दस एक्स होगा। कितना होगा, दस एक्स ही होगा, घात में एक ही है इसलिए दस एक्स होगा। इसको हल करेंगे तो अब दस एक्स बराबर x का मान रख दीजिए, गुणा कर दीजिए, दस को लिख लीजिए और गुणा में x का मान कितना हम लिए हैं जीरो दशमलव सिक्स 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 सिक्स, जीरो दशमलव सिक्स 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 इतना है। तो हम इसको गुणा करते हैं तो इसका आंसर आता है छः दशमलव सिक्स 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 सिक्स। अब, अब इसको कैसे लिख सकते हैं, छः धन जीरो दशमलव सिक्स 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 लिख सकते हैं इसको। अब इसको जोड़ेंगे तो इतना ही होगा, इसलिए दस एक्स बराबर इतना।
और इसका ये छः, इसका भी मान तो हम लिखे हैं ना x, छः धन इसके बराबर x माने हैं ऊपर में, देख लीजिए यहाँ x बराबर जीरो दशमलव छः छः, तो यहाँ पर x कर दीजिए, दस एक्स बराबर छः धन एक्स हुआ तो लिख लीजिए दस एक्स, ये दस एक्स है बराबर छः धन एक्स, इस प्रकार से दस एक्स बराबर छः धन एक्स। अब इसको दस एक्स ऋण एक्स, एक्स बराबर से इधर आता है तो माइनस हो जाता है, इसको इधर लाएंगे तो यहाँ माइनस करके एक्स, तो वही चीज़ है दस एक्स ऋण एक्स। अब ये छः को ज्यों का त्यों लिख दीजिए। अब इसको घटा दीजिए तो नौ एक्स बराबर छः होगा। हमको एक्स का मान निकालना है, इसलिए x बराबर छः को लिखिए। अब इधर नौ था वो नीचे जाएगा, ये नौ, तीन दूना छः, तीन तिया नौ, काट दीजिए इसको, तो बराबर होगा दो बटे तीन होगा। ये भिन्न रूप है, P बटे Q के रूप में हम जीरो दशमलव छः का मान कितना आंसर आया, ये है उत्तर दो बटे तीन। यही हमें हल करना था। और अगला सवाल देख लीजिए, अगला सवाल हम हल करेंगे, इसको भी देख लीजिए। अगला सवाल हल करते हैं। दूसरा सवाल देख लीजिए, दूसरा सवाल, दूसरा सवाल है जीरो दशमलव फोर सेवन में बार है, इसमें जो है बार है, इसमें डायरेक्ट हल करना भी जानेंगे। देख लीजिए इसमें x बराबर, x बराबर जीरो दशमलव फोर सेवन सेवन सेवन, इसमें बार है तो इतना होगा अनंत तक। तो अब इसमें x का गुणा कर देते हैं इधर, ये दोनों तरफ कर देते हैं x का गुणा, ये, ये दस एक्स होगा और बराबर हो जाएगा ये, ये दस गुणा जीरो दशमलव फोर सेवन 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 कर दीजिए, गुणा कर दीजिए तो दस एक्स बराबर दस एक्स बराबर चार दशमलव सात सात सात। ये इसको दूसरा समीकरण मानिए, इसको पहला समीकरण, ठीक, ये इस तरह से। अब ये दूसरा समीकरण में भी दस का गुणा कर दीजिए, इसमें, इसमें दूसरा समीकरण में दस का, इसमें आर का मान रखते हैं तो इसमें ये दूसरा समीकरण में दस का गुणा करेंगे तो यहाँ पे दस का गुणा करेंगे तो दस दहम सौ होगा, सौ एक्स। अब इधर दस से गुणा कर, करेंगे तो इसको दस से गुणा करेंगे तो ये हो जाता है सैंतालीस दशमलव सात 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 सात। इस तरह से आंसर आता है इसका।
अब इसको जो है यहाँ पर दस एक्स बराबर चार दशमलव सात सात है, इसको देख करके यहाँ पर सौ एक्स बराबर यहाँ पर लिख लीजिए तिरालीस धन इतना लाना है चार दशमलव सात सात सात, तिरालीस और इतना को जोड़ेंगे तो इतना होगा, इसको इस तरह से लिख सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर सौ एक्स बराबर ये तिरालीस धन इतना बराबर दस एक्स हमने माना है तो दस एक्स लिख दीजिए, दस एक्स, और दस एक्स को इधर ले आके घटा दीजिए, सौ एक्स यहाँ पर माइनस कर दीजिए, दस एक्स बराबर ये तिरालीस को लिखिए, ये तिरालीस, ये दस इधर माइनस हो गया, तो आगे देखिए बराबर नब्बे एक्स होगा बराबर फोर्टी थ्री, तो एक्स का मान निकालेंगे तो एक्स बराबर तिरालीस का ज्यों का त्यों, अब ये नीचे आएगा ये नब्बे, यही भिन्न रूप है, आंसर है ये, यही तो हल करना था, बहुत ही आसान है, इजी है। और अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन को भी देख लीजिए। तीसरा क्वेश्चन जीरो दशमलव जीरो जीरो वन है, इसमें सभी में बार है, इसको जो है आर का मान जैसे निकालते हैं वैसे लिख दीजिए। यहाँ पर पुनरावृत्ति, पुनरावृत्ति लिख लीजिए, पुनरावृत्ति आर बराबर कितना है तीन, एक दो तीन, जितना डिजिट पुनरावृत्ति हो रहा है वो सबको यहाँ पर एक दो तीन, तो थ्री लिखिए, पुनरावृत्ति कितना थ्री। और हमने इसको हम नहीं जानते हैं कि क्या है तो इसको मान लेते हैं एक्स, एक्स बराबर जीरो दशमलव जीरो जीरो वन लिख दीजिए इतना। अब एक्स बराबर जीरो दशमलव जीरो जीरो वन, लेकिन यहाँ पर बार है तो हम इसको लिख सकते हैं जीरो दशमलव zero zero one zero zero one zero zero one, इस तरह से ये पुनरावृत्ति हो रहा है बार बार। अब देखिए, अब इसमें हम क्या करते हैं, दस घात आर का गुणा कर, कर देते हैं यहाँ पर, जहाँ भी एक्स है यही है, ये देख लीजिए दस घात आर गुणा एक्स तो बराबर होगा, इसको गुणा कर दीजिए दस घात आर एक्स. अब मान रख दीजिए, आर का मान रख दीजिए दस घात आर का मान कितना है तीन, देख लीजिए पहला हल देखिए और दूसरे दूसरा हल तीसरा हल को आराम से समझेंगे। यहाँ पर दस का घात तीन है तो बराबर हो गए, कितना हो जाएगा दस गुड़ी दस गुड़ी दस करेंगे, दस गुणा दस गुणा दस करेंगे तो कितना होगा, बराबर हो जाता है ये एक हज़ार होगा। दस धाम सौ, सौ धाम एक हज़ार, एक हज़ार ये है एक हज़ार, तो बराबर होगा एक हज़ार एक्स होगा, एक हज़ार एक्स हो गया इस तरह से।
आसानी से एक हज़ार एक्स हो गया। अब एक हज़ार एक्स, एक हज़ार एक्स बराबर अब एक हज़ार गुणा एक्स का मान कितना है ये देखिए, यहाँ पर x बराबर क्या लिखें, जीरो दशमलव zero zero one zero zero one इस तरह से। तब इसको गुणा करने पर देख लीजिए एक हज़ार एक्स बराबर इसको गुणा करने पर कितना होगा, एक दशमलव zero zero one zero zero one इस तरह से होगा। अब इसको अलग अलग कर दीजिए, एक धन जैसे अलग करते हैं, एक धन जीरो दशमलव जीरो जीरो वन इस तरह से, इस तरह से करेंगे कोई दिक्कत नहीं है। एक धन जीरो जीरो दशमलव जीरो जीरो वन, अब इसके बराबर हमने क्या माना है, एक्स माना है, तो ये क्या हो जाएगा बराबर एक धन एक्स होगा, एक धन एक्स होगा। एक हजार एक्स बराबर एक धन एक्स लिख लीजिए पहले, एक हजार एक्स, एक हजार एक्स बराबर एक धन एक्स, तो एक हजार एक्स ऋण एक्स कर दीजिए, इस एक्स को इधर ले आइए बराबर एक, तो यहाँ पर नौ सौ निन्यानवे एक्स बचेगा, एक एक्स घटेगा तो बराबर एक, तो एक्स बराबर एक बटे नौ सौ निन्यानवे इसका भिन्न रूप है, यही उत्तर है आंसर। इस तरह से आसानी से हल कर सकते हैं, इजी तरीका से। देख लीजिए दिखाई नहीं दे रहा था होगा तो यहाँ पर देख लीजिए एक हजार एक्स ऋण एक्स, इस एक्स को इधर ले आए बराबर एक, और यहाँ पर घटाएंगे नौ सौ निन्यानवे एक्स बचा बराबर एक, तो एक्स बराबर एक बटे ये नीचे जाता है नौ सौ निन्यानवे, उत्तर यही जो है उत्तर है। अच्छा लगे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए।